Roul Punch Tool. घरों में वायरिंग के काम में बैटन बोर्ड या गोल ब्लॉक आदि को दीवार पर फिट करने के लिए उनमें छेद करना पड़ता है। जिस घर की दीवार, छत और बीम केवल सीमेंट से बनी हो, उसमें दत्ती लगाना कठिन होता है। अतः ऐसी जगह पर रोवेल प्लग का उपयोग करके पेंच को पकड़ा जा सकता है। राउल प्लग एक विशिष्ट प्रकार की लकड़ी या भांग से बनाए जाते हैं। इसे दीवार या छत में लगाने से पहले दीवार में एक छेद करना पड़ता है। इसके लिए जिस टूल का उपयोग किया जाता है उसे Roul Punch Tool कहा जाता है। इसमें स्टील की तीन धार वाली बिट शीट लगी होती है। होल्डर में लगी बिट को हथौड़े से मारकर और गोल घुमाकर दीवार में छेद किया जाता है। रोल प्लग का उपयोग करने से दीवार को कोई नुकसान नहीं होता है। टूल बिट स्क्रू की मोटाई के आधार पर विभिन्न आकारों में भी उपलब्ध हैं, जैसे छह अंक, आठ अंक, दस अंक आदि। व I N T.
Wall punch pipe punch, दीवार पंच पाइप पंच। घर में वायरिंग करते समय एक कमरे से दूसरे कमरे तक और नीचे से ऊपर तक तार चलाना जरूरी होता है। इसके लिए दीवार या छत में उपयुक्त आकार के छेद बनाने के लिए Wall Punch Pipe Punch का उपयोग किया जाता है। इसे अच्छी गुणवत्ता वाले स्टील पाइप को खोदकर बनाया जा सकता है। इसका आकार 12 से 18 मिमी व्यास और 20 से 30 सेमी लंबाई है। दांतेदार दीवार की ओर दूसरे सिरे से मुक्का घुमाकर हथौड़े से प्रहार किया जाता है तो दीवार में छेद हो जाता है। इसके दांत खराब हो जाने पर त्रिकोणीय फाइल से रगड़कर इन्हें तेज किया जा सकता है। नाली वायरिंग के दौरान पाइप की लंबाई बढ़ाने और लाइन को लंबवत ले जाने के लिए पाइप को अंत में मोड़ना पड़ता है। इसे बनाने के उपकरण को ढाई और Die/Die Stock कहा जाता है। पाइप को ढाई के बीच में पकड़कर Die/Die Stock को घुमाने से पाइप फंस जाता है। स्टॉक दो प्रकार के होते हैं, ए ठोस, बी समायोज्य। Die स्टॉक में एक स्टील ब्लॉक होता है जो विभिन्न आकारों के डाई फिट कर सकता है, जबकि समायोज्य Die स्टॉक में एक लीवर होता है। थ्रेडिंग टूल को दबाकर किसी भी आकार के पाइप में समायोजित किया जा सकता है। छेनी ठंडा। छेनी का प्रयोग मुख्यतः दो प्रकार के कार्यों में किया जाता है। ए लोहार कार्य के लिए, बी लिंक कार्य के लिए। यह कार्बन स्टील से बना है। लोहार बनाने के लिए टेम्पर्ड छेनी का उपयोग किया जाता है और बढ़ईगिरी के लिए बिना टेम्पर्ड छेनी का उपयोग किया जाता है। चपट्टी छेनी का उपयोग आमतौर पर बिजली के काम के लिए किया जाता है। छेनी की ठंडक का उपयोग तब किया जाता है जब दीवार के साथ-साथ जमीन में भी छेद करना होता है। छेनी के ब्लेड का आकार उसके ब्लेड की चौड़ाई से निर्धारित होता है, जो 12 मिमी, 19 मिमी, 25 मिमी, 47 मिमी आदि आकारों में उपलब्ध है।
किसी भी वस्तु को काटना या छेद करना हो तो उसे ठीक से पकड़ना होता है। उसके लिए जो उपकरण प्रयोग किया जाता है उसे वाइस कहते हैं। बेंच पर शिकंजा कस दिया गया है, इसलिए इसे Bench Vice के नाम से जाना जाता है। यह सामान्यतः स्टील का बना होता है। इसके दो जबड़े होते हैं जिन्हें जबड़े कहा जाता है। एक यदि स्थिर है और दूसरा यदि गतिशील है, ताकि छोटी बड़ी चीजें इसमें पकड़ में आ सकें। पकड़ी गई वस्तु को फिसलने से बचाने के लिए दोनों जबड़ों में घुमावदार प्लेटें होती हैं। एक वाइस का आकार उसके जो की चौड़ाई से निर्धारित होता है, जो सामान्यतः 25 से 100 मिमी आकार में पाया जाता है।